अभी आप लोग देख रहे होंगे कि देश भर में एक मूवी काफ़ी चर्चा का विषय बनी हुई है और आप देखेंगे कि कुछ लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं और आप देखिए कुछ लोग इसका सपोर्ट भी कर रहे हैं। और मेरा ऐसा मानना है कि देखिए जब भी इस तरह के टॉपिक पर कोई मूवी बनती है तो उसके आप देखिए पसंद करने वाले भी होते हैं और ना पसंद करने वाले भी होते हैं। और इसका इस मूवी का नाम है द कश्मीर फाइल्स के नाम से। और जो जम्मू कश्मीर में, जो कश्मीर में आपने देखा होगा, सुना भी होगा, इतिहास में पढ़ा भी होगा कि जो वहां के पंडितों के साथ भेदभाव किया गया था, पंडितों की हत्याएं की गई थी और वहां से उन्हें मजबूर होकर भागना पड़ा था, उसी पर आधारित ये मूवी बनाई गई है। देखिए मेरा ऐसा मानना है कि आप लोगों को कोई भी मूवी इस तरह के टॉपिक पर बनती है तो न्यूट्रल होकर आप लोग उस मूवी के मूवी को देखा करिएगा, तो मुझे लगता है कि बेहतर आप लोग निष्कर्ष तक पहुंच पाएंगे कि आखिर ये मूवी, इसमें मूवी में सही दिखाया गया या गलत दिखाया गया है। अगर आप एक पक्ष में, आप देखिए, आप एक पक्ष लेकर बैठकर उस मूवी को देखते हैं तो आप लोगों को उसमें अच्छा ही अच्छा ही दिखाई देगी। अगर आप विपक्ष में बैठकर पूरी तरह से उस घटनाओं को नकार देंगे तो आप लोगों को बुराई बुराई देखना शुरू हो जाएगी। तो इसमें देख लेते हैं आखिर किस क्या कहा गया है, इसमें किसने किरदार निभाया हुआ है। एक बार आप लोग देख लीजिए, जम्मू कश्मीर को देख लीजिए, इसमें आपको स्क्रीन पर दिखाई दे ही रहे हैं। और देखिए ये है जम्मू कश्मीर आपका, ये जम्मू कश्मीर आपको देखने को मिलेगा। इसी राज्य से संबंधित आप देखेंगे ये मूवी बनाई गई है कि क्या की गई है, बनाई गई है। इस मूवी में अगर आप लोग देखें तो विवेक अग्निहोत्री को आप लोग जानते होंगे। तो विवेक अग्निहोत्री की नई फिल्म है द कश्मीर फाइल्स के नाम से, और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है। और ये फिल्म 1990 के दौर में एक बहुत बड़े टॉपिक पर बनी हुई है, जब आतंकवादियों द्वारा कश्मीरी जो पंडित थे उनकी हत्याएं की गई थी और उन्हें कश्मीर छोड़ने पर मजबूर कर दिया गया था। और एक आप देखें अगर तो जिसमें कश्मीर पंडितों को अपने ही देश में शरणार्थी बनकर रहने पर मजबूर कर दिया था और उनका वो स्टेटस आज भी बना हुआ है। और आप देखेंगे कि आज भी पंडित वहाँ से जो भागे हुए थे वो आज भी वापस नहीं पहुँच पाए हैं, अपनी जो मातृभूमि थी, उनकी जन्मभूमि थी, वहाँ वापस नहीं पहुँच पाए। आपने देखा होगा कि नई सरकार आई हुई थी तो इसने बहुत कहा कि वहाँ लोगों को पहुँचाएंगे, ये करेंगे, व्यवस्थाएं करेंगे, लेकिन लोगों में अभी भी डर है, वो समझ रहे हैं आप लोग। और एक तो आप देखते हैं पाकिस्तान से लगा हुआ राज्य है और आप देखते हैं आए दिन वहाँ घटना इस तरह की होती रहती है। द कश्मीर फाइल्स का केंद्रीय पात्र है कृष्णा पंडित नाम का लड़का।
कौन है? कृष्णा पंडित नाम का लड़का, और उसका दादा है पुष्कर नाथ, जो 1990 में कश्मीर छोड़ना पड़ा था इन लोगों को। आज भी उनका सपना है कि एक बार वापस अपने घर जा सकें, कश्मीर जा सकें। और कृष्णा दिल्ली में ई एन यू नाम के टॉप कॉलेज में पढ़ाई करता है। वो कॉलेज इलेक्शन में खड़ा होता है और आप देखेंगे कि कृष्णा कहीं सुनी बातों पर विश्वास करने की बजाय खुद कश्मीर जाकर देखता है कि वहाँ क्या चल रहा है। और इस दौरान उसे अपनी लाइफ का सबसे बड़ा राज पता चलता है, जो जीवन और कश्मीर के प्रति उसकी परसेप-, परसेप्टिव बदल देता है कि आखिर वहाँ हुआ क्या था। इसमें आप देखिए अनुपम खेर को आप सभी जानते होंगे। ये अनुपम खेर हैं, आप सभी जानते हैं ना कि नहीं जानते हो अनुपम खेर को? तो आप देखेंगे कि अनुपम खेर इसमें किसका रोल निभा रहे हैं? इस मूवी में अनुपम खेर पुष्परनाथ के रोल में अनुपम खेर हैं, जो 1990 में हुए एक्सो, एक्सोडस में उनकी पूरी फैमिली खत्म हो गई थी। बस दो चीजें बची हुई थी, उनका पोता कृष्णा और पुष्कर का दोबारा कश्मीर जाने का सपना। ठीक है। और फिल्म अनुपम खेर ने पुष्कर नाम नाथ नाम के प-, कश्मीरी पंडित का किरदार निभाया हुआ है इसमें, और जो उस बर्बर एक्सोडस का शिकार हुए थे, एक, एक कैरेक्टर उनके काफ़ी करीब भी है, क्योंकि वे आप सभी जानते हैं कि कश्मीरी पंडित भी हैं, उनके इमोशनल्स भी जुड़े हुए हैं इस सीन में। तो ये आप सभी याद रखिएगा, याद रखना चाहिए। और, और इसे एक घटना, इन घटनाओं को एक बार जरूर आप लोग पढ़ जरूर लें। ये आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, ये है कृष्णा। ये फिल्म के क्लाइमैक्स में हजारों छात्रों के सामने स्पीच देता कृष्णा पंडित है। ये रोल दर्शन कुमार ने निभाया हुआ है, ये भी आप लोग याद रखिए। पल्लवी जोशी ने राधिका मेनन का नाम की ई एन यू की प्रोफेसर का रोल निभाया हुआ है, और E N U J N U से मिलता जुलता नाम है। एक सीन में राधिका मेनन का किरदार कृष्णा को सलाह देते हुए कहा हुए हर कहानी में एक विलेन होता है, इस कहानी में विलेन रा-, राधिका मेनन को बनाया गया है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसमें मिथुन चक्रवर्ती भी है और प्रकाश बेलवाड़ी, पुनीत एक्सर, अतुल श्रीवास्तव भी हैं। और उन्होंने पुष्कर नाथ के चार दोस्तों का रोल निभाया हुआ है। इन चार दोस्तों का काम है कि वो कृष्णा को बताएं कि उनके माता-पिता के साथ असल में हुआ क्या था, उनकी, उनकी डेथ कैसे हुई थी आखिर। इसमें आप मिथुन चक्रवर्ती को देख भी सकते हैं, ठीक है। और मिथुन ने पुष्कर के मित्र ब्रह्मादत्त का रोल निभाया हुआ है, जो पेशे से क्या थे, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट थे। द कश्मीर फाइल्स की अच्छी चीज़ यह है कि वो नरेटिव को लेकर बहुत पैशनेट है। और इसमें आप देखेंगे कि इसमें जिसमें 25 लोगों को गोली मारी गई, ये 25 की गोली चलते हमें सीन भी दिखाई, दिखाया गया है इसमें, तो ये भी याद रखिएगा। ये आप देखेंगे कौन है, इनको आप देख रहे हैं इस स्क्रीन पर, ये E N U professor Radha Radhika Menon के रोल में पल्लवी जोशी है।
कश्मीर फाइल्स में कश्मीर पंडितों के जरूरी मानवीय मुद्दों मुद्दों मुद्दे को पूरी जुनून से बड़े पर्दे पर उकेरा गया है, लेकिन फिल्म में ग्रे में जाकर चीज़ों को टटोलने की कोशिश नहीं की गई है। यहाँ सब कुछ आप देखिए ब्लैक या वाइट में ही रखा गया है। कॉलेज प्रोफेसर का किरदार हो या कश्मीर के तकरीबन सारे मुसलमान, सबको इसमें विलेन की माफिक ही दिखाया गया है। और याद रखिएगा, और यही देखिए इसी के कारण लोग इसकी कुछ लोग आलोचना भी कर रहे हैं कि वहाँ के सभी मुसलमानों को एक तरह से विलेन के रूप में दिखा दिया गया है। तो यही किरदार है और इस तरह के टॉपिक पर मूवी बनती है तो मुझे लगता है कि आप लोग भी जाया करिएगा, मूवी देखना चाहिए आप लोगों को और फिर आप लोगों को डिसाइड करना चाहिए कि क्या हुआ था। इतिहास की पुस्तकें भी उठी उठाकर आप लोग देख सकते हैं, कश्मीर में जो पंडितों के साथ हुआ था उसे पढ़ भी सकते हैं, ठीक है।